हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के वीडियो में हम indian polity के मोस्ट इम्पॉर्टेंट 35 क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे जो MCQ type के होंगे और परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। अगर आपको हमारा वीडियो ये अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करिएगा, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ऐसे ही और बहुत सारे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला प्रश्न है, राज्यसभा को स्थायी सदन कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? जो हमारी राज्यसभा है इसको स्थायी सदन कहने का मतलब सबसे मेन कारण है कि ये कभी भंग नहीं किया जा सकता। बी विकल्प सही हो जाएगा, ये कभी भंग नहीं किया जा सकता, इसलिए इसे हम स्थायी सदन कहते हैं। बी विकल्प सही हो जाएगा तो सी वाला भी सही, लेकिन इसको किस कारण से कहते हैं तो बी वाला सही हो जाएगा। इसके 1/2 1/3 सदस्य 2 वर्ष बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं, ये भी सही है। संविधान में संशोधन नहीं किए जा सकते। संविधान में लोकसभा और राज्यसभा के साधारण बहुमत से संशोधन किए जा सकते हैं, ये भी सही है। संसद सदस्यों के 2/3 बहुमत से ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन जनमत संग्रह से नहीं किए जा सकते, ये गलत है, तो डी विकल्प सही हो जाएगा। दूसरा, भारत में कब पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था? पहली बार भारत में जो 1975 में इंदिरा गांधी ने आपातकाल घोषित किया था, उससे पहले भी 2 बार आपातकाल घोषित हो चुका था, और ये पहली बार जब हुआ था 1962 में आपातकाल घोषित हुआ था, जब चीन से युद्ध हुआ था। तो पहला विकल्प सही हो जाएगा। संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब अंगीकृत किया? संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब अंगीकृत किया? तो 26 जनवरी 1950, ये भी गलत है। 15 ये भी गलत, 30 अगस्त ये 26 नवंबर 1949, 26 नवंबर 1949 को किया गया था ये, 26 नवंबर 1949 को, 26 नवंबर 1949, तो डी सही हो जाएगा, इसमें कोई सही नहीं है। पांचवा, हमने विश्व के किस राष्ट्र के संविधान से अपने मूल अधिकारों की संकल्पना को ग्रहण किया? मूल अधिकार जो हमारे हैं संयुक्त राष्ट्र अमेरिका यानी यूएसए से लिए गए हैं, तो पांचवें का हो जाएगा हमारा डी। छठा है, यदि राष्ट्रपति का पद खाली है तो उसे कितनी अवधि के अंदर भरा जाना आवश्यक? राष्ट्रपति का पद खाली है तो उसका कार्य उपराष्ट्रपति करेंगे, लेकिन कब तक? केवल 6 महीने तक, अधिकतम 6 महीने तक कर सकते हैं, तो डी विकल्प सही हो जाएगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जम्मू तथा कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा देता है जो अब समाप्त कर दिया गया है? तो ये देता था और ये 370 अनुच्छेद था जिसे राष्ट्रपति के विशेष आदेश द्वारा इसे समाप्त कर दिया गया। अगला आठवां है, राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल होता है। राज्यसभा जो होती है उसका कार्यकाल 6 वर्ष है। बी विकल्प सही हो जाएगा, 6 वर्ष। लोकसभा का 5 वर्ष और राज्यसभा का 6 वर्ष। अगला, निम्नलिखित में से कौन लगातार 2 बार उपराष्ट्रपति निर्वाचित हुए? तो इनमें से जो मोहम्मद हामिद अंसारी हैं ये 2 बार निर्वाचित हुए उपराष्ट्रपति। मंत्रिमंडल पद्धति तथा सामूहिक जिम्मेदारी निम्नलिखित में से किस देश की देन है? तो ये कहाँ से ली गई है? ये ब्रिटेन से ली गई है, क्योंकि मंत्रिमंडल जो है वो सामूहिक रूप से जिम्मेदार होता है लोकसभा के प्रति।
11वां है भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति, प्रथम राष्ट्रपति थे जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और जो दूसरे राष्ट्रपति थे वही हमारे प्रथम उपराष्ट्रपति थे, और ये कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला 12वां है राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित विवादों का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति का जो चुनाव है उससे संबंधित अगर कोई विवाद है तो वो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किया जाएगा। बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला 13वां है संविधान के अनुच्छेद 368 का संबंध किससे है? अनुच्छेद 368 जो है उसमें संविधान संशोधन की प्रक्रिया दी हुई है, तीन तरह की प्रक्रिया दे रखी है, तो ये पहला विकल्प सही हो जाएगा। 14वां 370वां अनुच्छेद किस राज्य से संबंधित था? अभी आया था ऊपर, और ये कश्मीर और जम्मू से था जो समाप्त हो गया। राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति दोनों पदों की रिक्तता की स्थिति में कौन राष्ट्रपति का पद संभालेगा? अगर राष्ट्रपति भी नहीं है और उपराष्ट्रपति का भी पद खाली है तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश इस पद को सुशोभित करेगा। ये विकल्प सही हो जाएगा। इनमें से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? समानता का अधिकार मौलिक अधिकार है, शोषण के विरुद्ध अधिकार ये भी है, समानता का अधिकार 14 से 18 जो अनुच्छेद उसमें दे रखा है 14 से 18 में, और ये दे रखा है हमारा 23-24 में, 23-24 में अनुच्छेद में, और स्वतंत्रता का 19 से 22 में। तो ये सब मौलिक अधिकार, डी सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। 17 किसी भी सदन का सदस्य नहीं होते हुए भी संसद में भाग लेता, कौन इनमें है? तो ये महान्यायवादी है जो संसद का सदस्य नहीं होता लेकिन उसकी कार्यवाही में भाग लेता है। कार्यकाल पूर्ण होने से पूर्व भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? तो कौन हटा सकता है? संसद हटा सकती है। संसद द्वारा महाभियोग लगा करके इसको हटाया जा सकता है। दो या दो से अधिक राज्य मिलकर एक संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग रख सकते हैं। ये संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? ये अनुच्छेद है तो 315 अनुच्छेद है और ये लोक सेवा आयोग से ही संबंधित है इसमें, तो ये ए विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी शक्ति राष्ट्रपति के प्रशासनिक शक्तियों में शामिल नहीं है? महान्यायवादी की नियुक्ति ये प्रशासनिक शक्ति है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति प्रशासनिक शक्ति है। वित्त आयोग का गठन ये भी प्रशासनिक शक्ति है। लोकसभा का गठन विघटन ये विधायी शक्ति है इसकी। ये कौन सी शक्ति है? ये विधायी शक्ति है, तो बी वाला सही हो जाएगा। 21वां भारत के वर्तमान में राष्ट्रपति, भारत के वर्तमान में राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू हैं, डी विकल्प सही हो जाएगा। न्यायपालिका से कार्यपालिका के पृथक्करण की व्यवस्था किस अनुच्छेद में दे रखी है? कि न्यायपालिका और कार्यपालिका अलग अलग होगी, ये किस अनुच्छेद में दे रखा है? ये अनुच्छेद 50 में दे रखा है, सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला 23 है, किस संविधान संशोधन के द्वारा लोकसभा तथा विधानसभा की सदस्य संख्या को 2026 तक अपरिवर्तनीय कर दिया गया है? तो 23 का हो जाएगा ए, 84वां संविधान संशोधन। 24 है, राज्यपाल विधानसभा में एक तथा विधान परिषद में कुल सदस्य संख्या के कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो ये अधिकतम जो है 1/6 हो जाएगा, 1/6 होगा, 1/6, ये गलत हो गया, यहाँ पे 1/6 होगा, बी विकल्प में 1/6 हो जाएगा, तो ये बी सही हो जाएगा। अगला है, भारत का राष्ट्रीय फूल या राष्ट्रीय पुष्प क्या है? भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है। 26वां है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता सही है, संघीय कार्यपालिका की शक्ति प्रधानमंत्री में निहित है, ये गलत है और ये भी सही है।
तो गलत पूछ रहा है तो गलत का मतलब इसमें बी वाला सही हो जाएगा, 26 का बी। 27 राष्ट्रपति किसी विधेयक को कितने दिन अपने पास रख सकता है? राष्ट्रपति के पास एक होती है, उसे बोलते हैं वीटो पावर। वीटो पावर के तहत वो किसी भी बिल को अनिश्चित काल के लिए अपने पास रख सकता है और ये इसलिए विकल्प हो जाएगा डी। 28वां है, लोकसभा के कार्यकाल की अवधि कितनी है? लोकसभा के कार्यकाल की अवधि 5 वर्ष होती है। 29वां, भारतीय राष्ट्रगान की पूरी धुन को बजाने में कितना समय लगता है? तो ये 52 सेकंड का समय लगता है राष्ट्रगान को बजाने में। 30 है, संविधान के किस उपबंध ने केंद्र सरकार को सेवा कर लगाने और उसकी व्याप्ति बढ़ाने का अधिकार दिया है? हमारे संविधान में जो शक्तियों का बंटवारा दे रखा है उसमें जो 7वीं अनुसूची है उसमें 3 तरह की दे रखी है, एक संघ सूची, एक राज्य सूची, एक समवर्ती सूची। तो संघ सूची में राज संघ बना सकता है कानून, राज्य सूची में राज्य बनाने के लिए है और समवर्ती सूची में दोनों बना सकते हैं। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे विषय हैं जिन पे कानून बनाया जा सकता है, तो वो सारी अवशिष्ट शक्तियाँ अनुच्छेद 248 के तहत केंद्र को दे रखी हैं, तो इसी के तहत ये विकल्प सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद आपातकालीन उपबंधों से संबंधित हैं? 352, 356, 360, सी विकल्प हो जाएगा, ये आपातकालीन उपबंध हैं। 32वां है, संसद सदस्यों को देय वेतन और भत्तों का निर्णय किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है? संसद सदस्यों को वेतन भत्तों का निर्णय संसद के द्वारा ही किया जाता है, खुद उसके द्वारा ही, अपने द्वारा ही अपना वेतन भत्ता खुद निर्णित कर लेते हैं। कितनी अजीब बात है। संसद के दोनों सदनों का सत्रावसान करने का अधिकार किसके पास है? तो ये अधिकार है राष्ट्रपति के पास, ये विकल्प सही हो जाएगा। 34 है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली सबसे पहले किसने अपनाई थी? जो त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली थी ये सबसे पहले राजस्थान के नागौर जिले में स्टार्ट हुई थी, तो ये हो जाएगा सी विकल्प सही। अगला है 35वां और लास्ट प्रश्न है हमारा, अनुच्छेद 352 के अंतर्गत जब राष्ट्रीय आपात घोषित होता है तो इस स्थिति में कौन से संवैधानिक उपबंध निलंबित रहते हैं? तो मूल अधिकार इसमें निलंबित रहते हैं, लेकिन जो अनुच्छेद हमारा 21 है उसे छोड़कर, पहले इसे भी निलंबित कर दिया गया था जब 1975 में जब इमरजेंसी लगी थी तो ये भी निलंबित हो गया था, लेकिन बाद में इसको संविधान में संशोधन करके 44वें संविधान संशोधन में इसके लिए कह दिया गया कि भाई अनुच्छेद 21 को छोड़ करके सारे अनुच्छेद निलंबित हो सकते हैं। अनुच्छेद 21 में हमारे प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार दे रखा है, तो इसको नहीं छीना जा सकता, बाकी सारे मौलिक अधिकार निलंबित हो सकते हैं। कब? इमरजेंसी में, जब अनुच्छेद 352 लागू हो।